हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो पद्म पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है और 2024 में किसे किसे पद्म पुरस्कार मिलने वाले हैं इसकी भी सूची को जारी कर दिया गया है। तो चलिए इस वीडियो में 2024 में किसे किसे पद्म पुरस्कार मिलेंगे इसके बारे में जानेंगे, पद्म पुरस्कार में क्या-क्या प्रदान किया जाता है इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले जान लेते हैं पद्म पुरस्कार के बारे में। तो देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार में पद्म पुरस्कार शामिल है। पद्म पुरस्कार तीन श्रेणियों पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री के रूप में प्रदान किए जाते हैं, यानी तीन श्रेणियों में दिए जाते हैं। पहला पद्म विभूषण है, दूसरा पद्म भूषण और तीसरा पद्मश्री। यह पुरस्कार कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक मामले, विज्ञान और इंजीनियरिंग, व्यापार और उद्योग, चिकित्सा, साहित्य और शिक्षा, खेल, सिविल सेवा आदि जैसे विभिन्न विषयों, गतिविधियों के क्षेत्रों में दिए जाते हैं। क्या-क्या दिया जाता है? पद्म पुरस्कार से सम्मानित होने वाले को राष्ट्रपति के हस्ताक्षर, सील वाला सर्टिफिकेट और मेडल प्रदान किया जाता है। तो राष्ट्रपति के हस्ताक्षर और सील लगा हुआ एक सर्टिफिकेट और मेडल दिया जाता है। अब जानेंगे पद्म पुरस्कार 2024 में किसे किसे मिलेंगे इसके बारे में। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर गुरुवार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पद्म पुरस्कारों की घोषणा की है। इस साल 5 लोगों को पद्म विभूषण, 17 लोगों को पद्म भूषण और 110 लोगों को पद्मश्री प्रदान किया जाएगा। तो क्या-क्या याद रखना है कि पद्म विभूषण कितने लोगों को मिलेगा? 5 लोगों को। पद्म भूषण कितने लोगों को मिलेगा? 17 लोगों को। और पद्मश्री कितने लोगों को प्रदान किया जाएगा? 110 लोगों को। अब पद्म विभूषण इन लोगों को मिला है, किस क्षेत्र में मिला है ये भी जानेंगे और ये किस राज्य से हैं ये भी जानेंगे। तो श्रीमती विजया माला बाली, इनको कला के क्षेत्र में मिला है और ये तमिलनाडु से हैं। श्री कोनिदेला चिरंजीवी, इनको भी कला के क्षेत्र में मिला है और राज्य ये इनका आंध्र प्रदेश है। श्री एम वेंकैया नायडू, इन्हें सार्वजनिक कार्य के लिए मिला है और ये किस राज्य से हैं? ये आंध्र प्रदेश से हैं। श्री बंदेश्वर पाठक, इन्हें भी सामाजिक कार्य के लिए मिला है, राज्य इनका कौन सा है? बिहार। श्रीमती पद्मा सुब्रमण्यम को मिला है कला के क्षेत्र में और इनका राज्य है तमिलनाडु। तो ये 5 लोग हैं जिन्हें पद्म विभूषण प्रदान किया जाएगा।
अब पद्म भूषण किसे किसे मिलेगा? सत्रह लोगों को मिलेगा और सत्रह लोगों के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो चलिए इनके बारे में पढ़ लेते हैं। एम फातिमा बीवी, क्षेत्र इनका है पब्लिक अफेयर्स और राज्य है इनका केरल। और मुसजी एन कामा साहित्य एवं शिक्षा पत्रकारिता के क्षेत्र में मिला है इन्हें और इनका जो राज्य है वो है महाराष्ट्र। मिथुन चक्रवर्ती, इन्हें कला के क्षेत्र में और ये किस राज्य से है? ये पश्चिम बंगाल से है। सीताराम जिंदल, इनको व्यापार एवं उद्योग के क्षेत्र में और इनका राज्य है कर्नाटक। यंग लियो, इनको मिला है व्यापार एवं उद्योग के क्षेत्र में और ये कहाँ से हैं? ये ताइवान से हैं। अश्विन बालचंद्र मेहता, इनको मेडिसिन के क्षेत्र में और ये कहाँ से हैं? महाराष्ट्र से। सत्यव्रत मुखर्जी, इनको पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में मिला है और ये किस राज्य से हैं? ये पश्चिम बंगाल से हैं। राम नाइक, इनको पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में और ये कहाँ से हैं? ये महाराष्ट्र से हैं। तेजस मधुसूदन पटेल, इनको मेडिसिन के क्षेत्र में और ये किस राज्य से हैं? ये गुजरात से हैं। ओलान चेरी राजगोपाल, ये पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र से इन्हें मिला है और ये इनका राज्य है केरल। दत्तात्रेय अंबादास मयालू उर्फ राजदत्त, इन्हें कला के क्षेत्र में और ये महाराष्ट्र से है। तोगदान रिनपोछे, इनको अन्य अध्यात्मवाद के क्षेत्र में और ये कहाँ से हैं? ये लद्दाख से हैं। प्यारेलाल शर्मा, इनको कला के क्षेत्र में मिला है और ये कहाँ से हैं? ये महाराष्ट्र से हैं। चंद्रेश्वर प्रसाद ठाकुर, इनको चिकित्सा के क्षेत्र में मिला है और ये कहाँ से हैं? बिहार से हैं। उषा उथुप, ये इन्हें कला के क्षेत्र में और ये कहाँ से हैं? ये पश्चिम बंगाल से हैं। विजयकांत, इनको कला के क्षेत्र में और ये कहाँ से हैं? तमिलनाडु से। कुंदन व्यास, इनको साहित्य एवं शिक्षा पत्रकारिता और ये कहाँ से हैं? महाराष्ट्र में। तो इतने लोगों को पद्म भूषण प्रदान किया जाएगा, कुल सत्रह लोग हैं। अब पद्मश्री जो है वह एक सौ दस लोगों को प्रदान किया जाएगा। तो पद्मश्री के बारे में यही याद रखना है कि एक सौ दस लोगों को प्रदान किया जाएगा। प्रश्न पद्म विभूषण से पूछा जाता है तो पद्म विभूषण पांच लोगों को जो प्रदान किया गया है उन पांचों लोगों के नाम आप लोगों को याद रखने हैं। तो ये तो दो हज़ार चौबीस में जिन्हें मिलेगा पद्म पुरस्कार उनके बारे में जान लिया, लेकिन दो हज़ार तेईस में जिन लोगों को मिल चुका है प्रश्न उनसे भी बन सकता है। तो दो हज़ार तेईस में किसे किसे पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए हैं उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। पद्म विभूषण जो मिला है दो हज़ार तेईस में बालकृष्ण दोषी, इनको मरणोपरांत मिला है, क्षेत्र इनका है वास्तुकला और संबंधित राज्य है इनका गुजरात। जाकिर हुसैन, इनको कला के क्षेत्र में मिला है, संबंधित राज्य है इनका महाराष्ट्र। एस एम कृष्णा, इनको सार्वजनिक मामलों के लिए मिला है और इनका राज्य है कर्नाटक। दिलीप महालनोबिस, इनको चिकित्सा के क्षेत्र में मिला है और संबंधित राज्य है इनका पश्चिम बंगाल। दिलीप महालनोबिस जो है इनको मरणोपरांत दिया गया है, तो ये बात भी याद रखनी है। श्रीनिवास वर्धन, इन्हें विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में मिला है और ये कहाँ से हैं? ये अमेरिका से हैं। मुलायम सिंह यादव, इनको मरणोपरांत दिया गया है सार्वजनिक मामलों के लिए और ये किस राज्य से हैं? ये उत्तर प्रदेश से हैं। पद्म भूषण 2023 में 9 लोगों को प्रदान किया गया। कौन कौन से हैं? श्री एस एन भैरप्पा, इनका क्षेत्र है साहित्य और शिक्षा और ये कर्नाटक से हैं। श्री कुमार मंगलम बिड़ला, ये व्यापार और उद्योग क्षेत्र के लिए इन्हें मिला है और ये किस राज्य से है? महाराष्ट्र से। श्री दीपक धर, इनको विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, ये किस राज्य से हैं? ये महाराष्ट्र से हैं। सुश्री वाणी जयराम, इनको कला के क्षेत्र में और ये किस राज्य से हैं? ये तमिलनाडु से हैं। स्वामी चिन्ना जीयर, इनको अन्य अध्यात्मवाद के क्षेत्र में मिला है और ये किस राज्य से हैं? ये तेलंगाना से हैं। सुश्री सुमन कल्याणपुर, इनको कला के क्षेत्र में मिला है और ये किस राज्य से हैं? महाराष्ट्र से हैं। श्री कपिल कपूर, इनको साहित्य और शिक्षा के लिए मिला है, किस राज्य से हैं? दिल्ली से हैं। सुश्री सुधा मूर्ति, इनको सामाजिक कार्य के लिए मिला है और ये किस राज्य से हैं? कर्नाटक से हैं। श्री कमलेश डी पटेल, इनको अन्य अध्यात्मवाद के लिए मिला है और ये किस राज्य से है? तेलंगाना से है। तो 2023 में इन 9 लोगों को पद्म भूषण प्रदान किया गया है। पद्मश्री 2023 में कितने लोगों को प्रदान किया गया? तो कुल 91 लोगों को पद्मश्री प्रदान किया गया। तो आज के वीडियो में पद्म पुरस्कार 2024 में किसे किसे प्रदान किए जाएंगे इसके बारे में जाना और 2023 में किसे किसे प्रदान किए जा चुके हैं उन लोगों के बारे में भी जाना, क्योंकि प्रश्न जो है वो 2023 से भी पूछा जा सकता है, 2024 से भी पूछा जा सकता है, इसलिए दोनों महत्वपूर्ण तथ्यों को इस वीडियो में पढ़ लिया है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी ही एक और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपना ख्याल रखिए।